हेलो बच्चों, welcome to EDUwithHOPE YouTube channel. और आज के इस वीडियो में जनरली अगर हम बात करें तो आज हम पढ़ेंगे Compound Interest के बारे में, ठीक है। तो एक बच्चे ने कमेंट किया था कि सर Compound Interest का टॉपिक थोड़ा बता दीजिएगा, तो इसी के कारण मैं Compound Interest को आज पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें सीआई पढ़ना है, ठीक है। सीआई कहने का मतलब Compound Interest पढ़ना है, ठीक है। तो Compound Interest का पहले हम Derivation सीखेंगे फार्मूले का कि कैसे आप उसको डिराइव कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए Compound Interest होता क्या है। आप इससे पहले अगर पढ़े होंगे तो एसआई पढ़े होंगे, सिंपल इंटरेस्ट पढ़े होंगे। सिंपल इंटरेस्ट एक सिंपल ब्याज होता था, ठीक है। तो उसमें क्या होता था कि कुछ प्रिंसिपल होता था, उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ लगता था, कुछ समय के लिए लगता था, इसी को हम एसआई बोलते थे, ठीक है। इसी चीज को हम एसआई बोलते थे। सीआई क्या होगा, ठीक है, सीआई भी सेम चीज है, ठीक है, लेकिन इसमें क्या होगा ना कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट के बाद जो, मतलब मान लीजिए कि आप सिंपल एसआई यहाँ से लिए, ठीक है, तो शुरुआत में कुछ प्रिंसिपल आपका होगा, मान लीजिए दो हजार रुपया है, इस पे कुछ इंटरेस्ट आप लीजिएगा, तो ये इंटरेस्ट किस पे होगा, तो ये इंटरेस्ट उस प्रिंसिपल पे होगा। जैसे मान लीजिए आपने मुझसे दो हजार रुपये उधार लिए, ठीक है, मैंने कहा दूँगा, लेकिन कुछ उस पर मैं ब्याज लूँगा। ब्याज कहने का मतलब रेट, मान लीजिए मैंने बोला कि उस पर पाँच परसेंट का मैं ब्याज लूँगा, ठीक है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा कितना हो गया, फाइव परसेंट, ठीक है। तो इंटरेस्ट अब दो हज़ार का पाँच परसेंट कितना होगा, तो फाइव बाई हंड्रेड। तो ये मैं सौ रुपया आपसे इंटरेस्ट के रूप में लिया, ठीक है। मतलब आप मुझे टोटल अमाउंट कितना पे करिएगा, अगर मैं एक साल के लिए दिया हूं, एक साल के लिए दिया हूं, तो इंटरेस्ट टोटल आप मुझे कितना देंगे, तो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, तो कितना दीजिएगा आप, तो दो हज़ार प्रिंसिपल का दीजिएगा और सौ रुपया इंटरेस्ट का, मतलब टोटल मुझे आप इक्कीस सौ रुपया दीजिएगा, ठीक है। टोटल आप मुझे कितना दीजिएगा, इक्कीस सौ रुपया दीजिएगा। लेकिन ये सी, ये आपका जो निकला वो आपका एक साल का अमाउंट निकला। क्या निकला, एक साल का अमाउंट। अब ये जो सीआई है, ठीक है, ये सीआई कहता है कि ये जो आपने अमाउंट एक साल बाद लिया, ठीक है, अब पहले कितने पे था, दो हजार पे आपका इंटरेस्ट था, अब कहेगा कि नहीं अब दो हजार पे इंटरेस्ट मैं नहीं दूँगा, अब कितने पे इंटरेस्ट लूँगा, इक्कीस सौ रुपये पे लूँगा। तो आप कहेगा हमने तो दो हजार रुपये दिया, तो कहेगा नहीं मेरा जो दो हजार था वो अब इक्कीस सौ हो गया, अब इंटरेस्ट मैं इस पे लूँगा, ठीक है। तो अमाउंट पे जो इंटरेस्ट लग गया वही हमारा क्या कहला जाएगा, सीआई कहला जाएगा, ठीक है। तो देखिए छोटा सा एग्जाम्पल है सीआई का।
पहले अमाउंट का आप समझ लीजिए क्या होता है, P into one plus R by hundred का पावर एन होता है, ठीक है। फिर आप सी आई अगर निकालना सीखेंगे तो सी आई होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल होता है। यहाँ से अगर मान लीजिए आप एस आई पढ़े होंगे तो यहाँ भी एक अमाउंट होता होगा, अमाउंट जो होता होगा वो क्या होता होगा, तो अमाउंट इज इक्वल टू होता था पी प्लस एस आई, ठीक है। तो पी हमारा कितना मान लीजिए समथिंग रहेगा तो ये अमाउंट के बराबर होगा। तो आप एस आई कैसे निकालिएगा, तो ये इधर भेज देते हैं, तो ए माइनस पी बराबर एस आई होता है, ठीक है, ए माइनस पी बराबर एस आई होता है। तो यहाँ सी आई हमारा क्या हो जाएगा, ए माइनस पी, अमाउंट कितना हो गया, P into one plus R by hundred का पावर एन। तो ये चलिए पहले ये फार्मूला डिराइव करना सीखते हैं कि ये होता कहाँ से, ये आएगा कहाँ से। तो चलिए स्टार्ट करते देखते हैं। तो हम अभी सी आई का अमाउंट निकालने का फार्मूला डिराइव करेंगे और आप इसको समझिएगा आराम से, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो देखिए मान लीजिए आपसे अमाउंट पूछा जाए कि अमाउंट होगा कितना एक साल का, तो अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। ये मान लीजिए I one किया मतलब एक साल का, मैं पहले साल का निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो पहले साल का इंटरेस्ट कितना आपका होगा, ठीक है। तो मान लीजिए प्रिंसिपल तो पी ही रहेगा, इंटरेस्ट की अगर बात करूं तो इंटरेस्ट किस पे लगता है, आर पे लगता है, तो आर बाई हंड्रेड, ठीक है। तो पहले साल का जो इंटरेस्ट हुआ वो हमारा कितना होगा, P plus P R by hundred. दोनों जगह से पी हम कॉमन ले लिए, तो कॉमन लेंगे तो हम क्या लिख सकते हैं, one plus R by hundred. ये पहले साल का आपका अमाउंट हुआ, ठीक है। ये कितने साल का अमाउंट हुआ, पहले साल का आपको अमाउंट मिला, ठीक है। अब ये जो अमाउंट एक साल का हुआ वो अगले साल का जब सी आई निकालेंगे तो वो इसका प्रिंसिपल हो जाएगा। बात ध्यान रखिएगा, पहला साल का प्रिंसिपल आपका पी था, ठीक है, उस पर कुछ इंटरेस्ट के लिए हमने दे दिया। यहाँ से ये पहले साल का अमाउंट निकला, तो ये आपका क्या निकला, अमाउंट निकला है, ठीक है। तो पहले साल का इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल ये आपका अमाउंट हो गया। अब ये अमाउंट जो होगा वो दूसरे साल का क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल हो जाएगा, ठीक है। तो आप जब ए टू निकालिएगा, दूसरे साल का जब आप निकालिएगा तो आपका देखिए यहाँ पे अगर इंटरेस्ट हम दूसरे साल का निकालें, अमाउंट न निकाल के सिर्फ इंटरेस्ट निकाल रहे हो, तो इंटरेस्ट दूसरे साल का क्या होगा, तो आप निकालिएगा पी टू। पी टू क्या है, अब ये हमारा पी टू है, ये पहले साल का था, ये पी टू हो गया। पी टू कितना हो गया, P one plus R by hundred, ठीक है। ये आपका पी टू हुआ और इसका इंटरेस्ट प्रिंसिपल पे इंटरेस्ट कितना, आर बाई हंड्रेड। ये हमारा इंटरेस्ट हुआ, कौन सा, सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट हुआ। कब का इंटरेस्ट हुआ, सेकेंड ईयर का, ठीक है। तो यहाँ जब अब आई टू आप अमाउंट निकालिएगा, ए टू निकालिएगा, तो अमाउंट क्या होता है, P two plus I to, I to कितना है, P into one plus R by hundred का power into R by sorry hundred, कोई दिक्कत नहीं है। पी टू की अगर आप वैल्यू रखें, पी टू की, पी टू की वैल्यू आप जब रखिएगा तो पी टू कितना है, P into one plus R by hundred, यही पी टू है, पी टू हमारा यही है। एक बार मैं इसको ऊपर लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख दूँ, हाँ यहाँ पे लिख देता हूँ। हमारा जो ए टू निकला है वो कितना निकला है, ए टू जो हमारा है, ध्यान रखिएगा, ए टू जो हमारा है यहाँ पे लिख देता हूँ, ए टू जो हमारा है वो कितना है, तो ए टू हमारा है P into one plus R by hundred, ठीक है, plus P into one plus R by hundred into R by hundred, कोई दिक्कत नहीं इतना समझने में, इसी चीज़ को लिखा गया, ठीक है। आप थोड़ा सा इसको जब डिराइव करिएगा इस चीज़ को, आप दोनों चीज़ों में देखिए क्या कॉमन आपको दिख रहा है, तो P one plus R by hundred, P one plus R by hundred, ये दोनों चीज़ों में हमें कॉमन दिख रहा है, तो उसको हम बाहर कर लेंगे। तो जब बाहर लेंगे तो अमाउंट जो हमारा निकलेगा वो क्या निकलेगा, P into one plus R by hundred तो बाहर हो गया, तो यहाँ क्या बच गया, सिर्फ और सिर्फ वन, क्या बच गया, सिर्फ और सिर्फ वन, और यहाँ हमारा क्या बच गया, यहाँ पे हमारा आर बाई हंड्रेड बच गया, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ भी one plus R by hundred है, यहाँ पे भी R one plus R by hundred है, मल्टीप्लिकेशन में है, इसका मतलब दोनों आपका बेस है और दोनों बेस सेम होगा तो पावर ऐड होते हैं। मतलब दो साल का अमाउंट जो हम लिखेंगे वो P into one plus R by hundred का पावर टू लिखेंगे। तो यहाँ टू क्या लिखें, यहाँ पे टाइम लिखें, ठीक है। अगर आपको एन ईयर्स का आपको अगर अमाउंट पूछेगा, ए एन पूछेगा, एन ईयर्स का अमाउंट पूछेगा, तो P into one plus R by hundred का पावर कितना हो जाएगा, एन हो जाएगा। तो यही फॉर्मूला हमें डिराइव करके मिला। दूसरी बात, अभी हमें अमाउंट निकला है, सी आई निकालने का फॉर्मूला क्या है, तो सी आई निकालने का फॉर्मूला है कि ए एन में से हम पी को क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, पिछले साल के प्रिंसिपल को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारा सी आई निकल जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, सी आई का फॉर्मूला क्या होगा, अमाउंट आपका क्या होगा, P into one plus R by hundred का पावर एन माइनस पी, यही होगा, ठीक है। अब यहाँ से दोनों में पी कॉमन है तो पी को बाहर ले लिए, तो हमारा जो बनेगा वो one plus R by hundred का पावर एन माइनस वन बनेगा। क्या बनेगा, One plus R by hundred का पावर एन माइनस वन, क्योंकि पी को हमने क्या कर लिया, बाहर ले लिया है, तो यही आपका सी आई का फॉर्मूला डिराइव होगा, ठीक है। तो आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट हम एक क्वेश्चन इस पे कर लेते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन लिया है, स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, एक क्वेश्चन आपको करवाने की कोशिश करवा रहा हूँ, फिर अलग से मैं एक दो वीडियो आपको इसके ऊपर क्वेश्चन के ऊपर करवा दूंगा। दोनों वीडियोस जो होंगे वो अलग अलग होंगे। क्यों? क्योंकि देखिए अभी जो हम पढ़ा रहे हैं, अभी बेसिक करा रहा हूँ, मतलब अभी हम कम पर एनम पे पढ़ेंगे, फिर क्वार्टरली, हाफ ईयरली, ये टाइम पीरियड होता है जिसको हम कन्वर्जन पीरियड बोलते हैं, ठीक है। तो टाइम पीरियड जब जब चेंज करेगा, ठीक है, इंटरेस्ट आपका पर एनम पे लगता है, क्वार्टरली लगता है और हाफ ईयरली लगता है। तो उसके बारे में मैं एक वीडियो बनाऊंगा आपको, उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। अभी देखिए राम लेंट, राम नाम का एक लड़का है जो आठ हज़ार रुपये अपने दोस्त से लेता है। कितने साल के लिए लेता है? तीन साल के लिए लेता है, at the rate of five percent per annum compound interest, ठीक है। कंपाउंड एनुअली Compound Interest लिखा रहेगा, मतलब ये सी आई के बेसिस पे ये ले रहा है, ठीक है। What amount does Ram get after three years, तीन साल के बाद राम को कितने पैसे वापस मिलेंगे, टोटल बताने हैं, ठीक है। तो आपको मैंने अमाउंट का फॉर्मूला बताया है। अमाउंट का फॉर्मूला होता है P into one plus R by hundred का पावर एन, बहुत ही बेसिक है। P into one plus R by hundred का पावर एन होता है। तो यहाँ पे जो P है, प्रिंसिपल है, वो आठ हजार है। कितना है? आठ हजार है। वन प्लस आर कितना आपका हो जाएगा, आर अगर आप देखें तो आर आपका हो गया पांच, ठीक है, भागा सौ का पावर एन। एन करने का मतलब जितना ईयर रहेगा, तो थ्री साल के लिए था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सिंपल सी चीजें करेंगे। सबसे पहली बात कि यहाँ पे आठ हजार है, उसको छोड़ देंगे, ठीक है। आप देखिए यहाँ से फाइव को आप अगर कट करिएगा तो ये वन बाई ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप इसको सॉल्व करिएगा, मैं यहीं पे कर दे रहा हूँ, आठ हजार गुना one plus one by twenty है, ठीक है, उसका पावर कितना है, तीन है। तो आप एलसीएम जब लीजिएगा तो नीचे में ट्वेंटी हो जाएगा, यहाँ twenty plus one, twenty one by twenty हो जाएगा। मतलब यहाँ पे आप सॉल्व करके मैं बता दूँ, यहाँ ट्वेंटी एलसीएम मैंने लिया ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी प्लस वन का पावर कितना, थ्री। तो यहाँ पे जब आप सॉल्व करिएगा तो आठ हज़ार गुना इक्कीस बट्टा बीस का पावर तीन, ठीक है, यही चीज़ें मिलेंगी। अब इसको मैं अगर और लिखूं इसको जब यहाँ पे लिखेंगे आठ हज़ार गुना इक्कीस बट्टा बीस गुना इक्कीस बट्टा बीस गुना इक्कीस बट्टा बीस, तीन बार। तो देखिए दो गुना दो गुना दो तो टोटल कितने हो गए? आठ हज़ार आठ हो गए और तीन ज़ीरो तो आठ हज़ार से आठ हज़ार खत्म। बचा हमारे पास क्या अमाउंट के लिए? Twenty one into twenty one into twenty one. अब देखिए दिक्कत बच्चों को यहाँ होती है, Compound Interest में कैलकुलेशन आपको ज़्यादा है तो आपको क्यूब निकालना, क्यूब निकालने का आसान सा तरीका है। आप अगर आप सीखे हैं तो अच्छी बात है, नहीं सीखे हुए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्यूब निकालने का आसान सा तरीका, अगर दो डिजिट का नंबर है, ठीक है, तो कुछ नहीं करना, सिंपल से पहले नंबर का क्यूब कर देना है। तो पहले नंबर का क्यूब कितना दो, दो का पावर तीन तो आठ, ठीक है। अब देखिए ये टू इज टू वन का रेशियो लेना है, क्या लेना है, टू इज टू वन का, मतलब आप देखिए आठ दो से कितने बार में आएगा, चार बार में, तो दो गुना चार करेंगे तब आठ होगा, तो वन गुना चार होगा तो कितना हो जाएगा चार, मतलब इसको आप जब कट करिएगा तो टू इज टू वन का ही रेशियो आना चाहिए। फिर अब दो, इसकी वैल्यू कितनी टू है, तो दो का दो से गुना करेंगे तब चार होगा, तो एक को कितना से गुना करेंगे दो, तो यहाँ दो हो गया, और लास्ट में वन। हर जगह पे ratio two is to one का होना चाहिए, हर जगह पे ratio two is to one का होना चाहिए। मैं जल्दी जल्दी बता दे रहा हूँ। फिर इसका दुगना कर देंगे, बीच वाले नंबर का दुगना करना, तो चार का दुगना आठ, दो का दुगना चार, आप यहाँ पे जोड़ो एक छः आठ चार बारह की दो हाथ बजे नाइन टू सिक्स वन इसका आंसर हो गया, नाइन टू सिक्स वन इसका आंसर हो गया। तो आप कैलकुलेशन करने से बच गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप बहुत अच्छे से इस सी आई को आप बना पाएंगे, ठीक है। चलिए मैं कोशिश करता हूँ कि एक और आपको क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में अब मैं क्वेश्चन आपको क्वेश्चन बाय क्वेश्चन आपको हम करवा दूंगा। अगर आपको समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, जो भी दिक्कत है आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।